है है हैllo दोस्तों कैसे आपलोग घवपल Sãoब तो आध्म लोग्त एक बहुत करने वाले चलिए हम लोग जो है वह को पर इस फिर किसे हुख Nah कि अध्ल है 11 का उसको जो है हमस्रूप करते क्या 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 हम लोग करेंगे हम लोग करेंगे आई-एटी मेंस एडवांस का क्वेश्टिन को जो है हम लोग जो है वो आज केवल करने वाले हैं ठीक है अपी का तो उसके लिए जो है आप रेडी हो जाएंगे लेಟi में इसको स्टस्ट करते हैं कि सबसे पहले हम लोगोंने क्या पढ़ा चलिए डश्टर कहा है सबसे पहले हम लोगों ने जो है वो क्या पढ़ा सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा क्या था यह पहले बताई आपको सबसे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था d के बारे में क्या पढ़ा था ssn-sn-1 is equal to d पहला यह फर्मूला पढ़ा थ दुस्रें क्या प्रघ आठं और 2 लोत एंक्या अन्हें क्या अन्हें semua डॉट्टा गद्टि आंठ प्लस वान-डृसरौह सॉरी सरीशोरी लिँमस्रा अनिया और टीन आखेने किया एगा एन्फ टर्म dit वन मीन आर्प sum of nth term minus sum of n minus 1 term is equal to nth term and nth term n plus 1 minus tn is equal to tn plus 1 tn minus tn is equal to d हम दोगे रहें second formula यह पढ़ा था, third formula क्या पढ़ा था, third formula यह पढ़ा था, tn is equal to a plus n minus 1 into d यह किसका form होता है, यह होता है आपका ap का form, होता है कि नहीं, यह तीन formula आपको याद है, हम लोगों ने इसको पढ़ा है अब देखें यहाँ पे, अगर कोई ap, अगर कोई ap, अगर कोई number an, b, an plus b के form में है, जिसे 3n plus 5 के form में है तो यह जो है, यह क्या है, each an ap, क्या है, वो ap है, वो क्या है, वो ap है, और इसका जो है, वो first term क्या होगा, या first term क्या होगा मैंने आपको क्या बदाया था, first term, इसकी जो first term होगी, वो a plus b होगी, क्या होगी, a plus b होगी, क्या होगी, a plus b होगी करते हैं कि आप जो इसमझ गया होंगे कि इसके first time क्या होगी a प्लस B होगा इसकी common difference क्या होगी a होगी क्या होगी common difference क्या होगा a होगा ठीक है अब हम लोग जो है अपने next formula पर बात करते हैं हम लोगा next formula क्या था वाई हम लोगा next formula था s n is equal to n by 2 2a plus n minus 1 into d हम लोगा यह formula था next जिससे हम लोग कोई चीज को जो है वो जोड सकते हैं और एक और formula था n by 2 a plus l मतला first term plus last term first term plus last term ठीक है तो यह भी वह फ़र्मूला था पढ़ा था कि नहीं हम लोगों ने अब हम लोगों ने और क्या पढ़ा था और हम लोगों ने पढ़ा था sum of क्या पढ़ा था यह पढ़ा था sum of sum of first sum of first and natural number क्या sum of first and natural number natural number equal to हम लोगों ने क्या पढ़ा था n n plus 1 by 2 क्या n n plus 1 by 2 n n plus 1 sorry हाहां हाहाहाहा iam हम लोगों ने क्या पढ़ा था यह हमला आफ सही है अब देखें यहां बें आफ और अब लोगों ने पढ़ा था sum of first and odd number print sum of first and alright number order number क्या पढ़ा था हम लोगों ने n इस्क्वायर फिर हम लोगों ने वो क्या पढ़ा था फिर हम लोग ने पढ़ा था sum of 1st and event number या पढ़ा थे हम लोग ने इसमें से 2 होटा देना है NN P les one ये बढ़ा था formula क्या पढ़ा था कि नहीं ये formula ये formula ये formula ये formula ये ये या ये सब हम लोगंने जो है वो फॉअस लेटे करक्चर कौबर किया था इतना फोर्मुलर किया था कि नहीं अब सेकेंड लेक्चर में लोगों ने क्या गबर किया का वो मैं आपको बदाऊंगा पहले आप इसको लिखった क्या क्या जेरह हो अगर आप फ सब्सक्राइब कि जब'm लिख डाले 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 लिख करते हैं कि आपने जो है वो इस चीज को जो है वो लिख लिया होगा तो अब हम लोग ने जो है अब हम लोग ने क्या पढ़ा था कि अगर आपको जो है वो पीछे से क्य तो क्या किजेगा आप क्या किजेगा कि पहले इसको रिवर्स कर दीजेगा और दूसरा 2-D, 2-D, minus D में उसको तब्दिल कर दिजएगा, क्या कीजएगा, minus D में उसको बदल दिजएगा, अगर D है तो minus D में उसको बदल दिजएगा, और third step क्या करेंगे, कि उसको हम लूग solve कर देंगे, किस formula से, T and is equal to L plus n-1 into minus D, minus D, पहले जो है अगर हम लोग AP को जो है वो reverse करेंगे तो A क्या हो जाएगा यह हो जाएगा हम लोग का last term क्या हो जाएगा last term जिसको हम लोग किसे denote कर सकते हैं L से मैंने आपको जो है वो पिछले lecture में ही यह सब जो है यह सब cover करवा दिया था क्या किया था यह सब जो है वो cover करवा दिया था फिर हम लोग बात करते हैं किसके बारे में to find k term अब दूसरा यही यही यह तो method number one था क्या था यह method number one था अगर हमको to find के टर्म ननका राज करना है तो हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग जो है अगर हम को इसकोdo है वो लास्ट एलिक को रिवार्स करके नहीं find करना है तो हम लोग यह formula का use करेंगे n-TP ross one term from beginning from beginning इस formula का use करेंगे from beginning from beginning क्या from beginning यह ऐसे बन जाएगा टी और अब हम लोग जो है वो इसको यहाँ पर फॉर्मूला लगा देंगे T N-K प्लस 1 इतना करके उसके बाद हम लोग इसमें फॉर्मूला लगा देंगे A plus N-1 into D वाला और फटक सेने हम लोग जो है क्या करेंगी की answer जो है वो निकाल लेंगे हम लोग ने इस सेकंड लेक्चर में देखा था यह सब सारे चीज थो हम लोग पढ़ लिया है तो अब हम लोग जो है वो आयेटी और मिंस का कुस्टिन को जो है वो चलिए solve करते हैं ठीक है क्या करते हैं है तो मैं इसको वहां मिटा देता हूं मैं इसको क्या करता हूं मिटा देता हूं आप देखें यहां पर आपको जो है रहा है कि आपकी स्क्रीन पर वह यह कुश्चन आगया है तो यह जो है यह जो है यह IIT जो है वह उसका question है अब देखें यहाप मैं आप कोई चीज बताना चाहूंगा कि इस question में हम लोग क्या करेंगे आ यह जानते है इसके बारे में क्या है कि find the first 24 term of NAP find the first 24 term of NAP of NAP A1 A2 A3 if it is not that A1 plus A5 plus A10 plus A20 plus A24 is equal to 225 कितना है 225 है तो इसको जो हम लोग पहले जो है वो method number 1 से solve करेंगे फिर हम लोग जो है वो method number 2 से solve करेंगे ठीक है तो हम लोग जो है वो 2 method से solve करेंगे पहले जो है आपने जो है वो 10th में जैसे solve किया है या नहीं solve किया तो आप सीख जाइएगा तो वो जो है हम लोग 2 method से जो है वो इसको solve करेंगे ठीक है हाँ क्या करेंगे इसको जो है यह बोल क्या रहा है क्या बोल रहा है यह बोल रहा है कि find the sum of 24 term of an AP find the sum of 24 term of an AP मतलब क्या की A1, A2 A3 कहां गया है या डॉस्टो A1, A2 A3 dot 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 r in AP r in AP क्या है यह जो है यह सब AP में ठीक है अब क्या बोल रहा है कि A1 पलास A5 पलास A10 पलास A15 पलास A20 पलास A24 इस उकल टू कितना है 220 है तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि A plus 4D क्या लिख सकते है A plus 4D क्या लिख सकते हैं A plus 19D फिर A plus 23D क्या A plus 23D is equal to 225 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 A1 को जो है हम लोग A ही लिखते हैं आपको मालूम है A1 को जो है हम लोग A ही लिखते हैं हम लोग 2nd lecture में इसका बात कर चुके हैं तो आप जो है होग करते हैं कि यह 63 आएगा कितना आएगा यह 63 कि 69 आएगा 63 कि 69 हाँ 69 आएगा 69 आएगा 69 आएगा 69 आएगा इसको 225 तो अब हम लोग जो है वो इसको 3 से जो है भागा दे सकते हैं कि नहीं 3 से जो है हम लोग इसको काट सकते हैं की नहीं काट सकते हैं गबाद चेक किजे तो इसको चेक किजे चेक किजे विडियो को पॉल्ज किजे और इबाद चेक करके बताइए हमको कि इसको जो है हम लोग तीन से काट सकते हैं कि नहीं तीन से 2A plus 23D is equal to 225 by 3 तो तीन से गया कितना पार में तीन से गया यह साथ 5 हाँ काट सकते हैं तो 2A plus 23D is equal to 75 कितना है 75 यह हम लोग पहला लिख लिए ठीक है यह क्या किए यहां पर हम लोग पहला निख लिए है हम लोग पहला वो लिख लिए पहला क्या किया पहला लिख लिए ठीक है अब देखें यहां पर यह इसको जो है आप इसको जो है वो लिख लिजे पहले पहले आप इस टेट को जो है वो छाप लिजे क्या किजिए पहले आप जो है उसको लिख लिजे फिर हम लोग जो है वह आगे चलते हैं ठीक है तो होप करते हैं कि आपने जो है वो इस चीज़ को विडियो को पॉज़ करके लिख लिया होगा तो अब हम लोग जो है हम लोग आ गया थे कितना 75 आ गया थे ठीक है अब हम लोग एक चीज़ और पढ़े थे कि A1, A2, A3 या रिने पी क्या था sum of first 24 term क्या था sum of first 24 term मतलब A1, A2, A3 plus A4 dot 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 plus A24 तक जो है यह कितना है यह sum है sum of 24 terms तो क्या है आपका N by 2, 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 24 24 by 2 into 2A, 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 A कितना है 24, 2A plus N minus 1 N कितना है अपका, N कितना का difference पह है क्या बोल सकते हम लोग 24-1 इन्टु D D D डीождения है बता किरें किया करें इसको जो है हम लोग ऐसे ही लिग देते हैं तो किनफेन यहाँ पना आपका 12 2A plus 23d अब यहाँ पे हम लोग 2A plus 23d का फॉर्मुला पहले निकालिए मतलब लिए थे तो इंसर आ रहा है आपको 900 कितना आएगा 900 कितना आएगा 900 नमबर1 से कौन मेथट से मेथड नमबर1 से पहले हम लोगों ने क्या किया पहले हम लोगों ने इसका जो है यह यह देखा कि यहां पर क्या बदाता है कि sum of sum of first 24 terms तो इसको जोड़ा तो इतना किया और इतना इसको पूट कर दिया और अबने मेथड नंबर वन से जो है वह एंसर निकाल लिया क्या किया नंबर वन से जो है वह एंसर निकाल लिया तो जबी से इसको लिक लीजिए कि अधी कर दो कि अब करते हैं कि आपने जो है वह इस चीज को जो है वह लिन्व टांग कर लिया होगा तो अब देखें यहां पर अब यहां पर वह आप अब हम लोग method number 2 के बारे इम बात करते हैं कि इसके बारे में method number 2 के बारे इम बात करते हैं ठीक है तो method number 2 क्या बोल रहा है कि a1 आपको एक बात मालू मैं न a1 plus a5 plus a10 plus a15 plus a20 plus a24 is equal to कितना था 2 to 5 था था कि नहीं तो आप भी घर से अगर यह चीज़ जोड रहे हैं आपको जो है मैंने लिखवाए था property of ap तो मैंने यह चीज़ लिखवाए था कि sum of first term and last term is equal to same तो a plus a जो हमेशा रहता है तो यहां पर कितना आ गया a25 आ गया फिर इसको जो है अगर आप करेंगे इसको तो कितना आएगा a25 आएगा फिर इसको अगर आप करते हैं यह दोनों को तब पर भी कितना आएगा a25 आएगा कि नहीं a25 आएगा कि नहीं a25 तो हम लोगों ने क्या किया कि हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं a1 प्रोपर्टी को आप याद रखें जो मैंने प्रोपर्टी लिखवाई है उसको याद रखें तो यह हो तो यह हो गया फीर रखें लिए आप यह दो आपधि क्हें से ही जलक्ति जब तक मैं फोर सब्सक्राइब लगने प्रॉग में इसको इसके करणाशन कि अब करते हैं कि आपने जो है वो इस सीज को लिख लिए होगा ठीक है तो हम लोग है कि वह यह वाला चीज को याद याद रखना है क्या करना है यह वाला चीज को जो है वह याद रखना है यह वाला एवन प्लस एट्वेंटीफोर इस इकल तो आपको फॉर्मूला डायरेक्ट याद है क्या डायरेक्ट है एसे इस इकल टू एन बाइट टू ए प्लस एल फॉर्स टर्म प्लस लास्टर मैंने आपको भी फॉर्मूले लिखवाया है तो इसको जो है हम लोग क्या कर देंगे कि यह ट्वेंटीफोर कर देंगे यहाँ पे तो ट्वेंटीफोर बाइटू एपलस कितना गया है नाइन अध्रेटए डायरेक्ट एंशर क्या यह बता है आपको दिखकत कर रही होगी अ प्लस अपने कैसे लिख दिया तो भाईया कितना हुआ? यह 75 कितना है 75 आया कि नहीं? अब 12 इन्टु 75 कितना है 900 कितना है 900 कितना है 900 होप करते हैं कि आप जो調פम समझ गया होंगे कि कैसे मैंने वो पनाया इस northwestern को रिपीट भी कर दिया तो आप इस question को समझ गया होंगी तो जल्दी से उसको को र्यवाइव कर लीजिए फिर हम लोग पने नेक्स्ट क्फेश्टन कि तरफ अब बढ़ते हैं क्या करते हैंआ जल्दी से रैट डा़ कर लीजिए उसके बाद हम लोग यह मेंस 2019 को करेंगे कब का जे मेंस 2019 को ठीक है तो जलती से जो है इसको राइट डाउन कर लीजिए हुए हुँए हो ठीक है आप करते हैं कि आपमे जो है वो इस तो आप इसको बनाईएगा आपके स्क्रीन पर कोश्चन आ रहा है तो जैसा कि आप देख पा रहा है कि आपके स्क्रीन पर जो है वह यह क्वेश्चन आ चुका है कि क्या इफ ए वन ए टू ए रिने पी क्या इफ ए वन ए टू ए घ्रि आरिने पी सच डैट इऑ प्लस आपके जोड़ना यह इसको और फिर अनसर पुराना ला कुस्ट प्लस टाइक ही है विधा नमर वन से इसको बनाई हो जल्दी वीडियो को पॉच किजिए और इसको बनाईए क्या किजिए वीडियो को पॉच किजिए और इसको बनाईए कि पहुच कर लिया चलिए चलिए तो अब हम लोग जो है वह इसको बनाते हैं क्या करते हैं जालिए देखिए जल्दी but जलती से देखिए बहुत ही बेटरीन गूस्चन एक बार उचे गांधिश चल रहा है जैने के गूस्चन कि क्या है वगई एवन है तो ए को हम लोग एवन लिख सकते हैं प्लास ए प्लास 6D क्या ए प्लास 6D प्लास 15D कितना ए प्लास 15D लिखेंगे कि न इसको लिखेंगे इसको आप देखिए यहां पे 3A प्लास कितना आएगा चो एक ऐस आएगा 21D इसको टू 40 मतलब क्या हम लोग लिख सकते हैं A प्लास 7D इसको टू 40 बाइ 3 क्या A प्लास 7D इसको टू कितना 40 बाइ 3 कितना 40 बाइ 3 कितना 40 बाइ 3 40 बाइ 3 40 बाइ 3 अब देखिए यहां पे अब मैं आपको इस चीज़ बताना चाहूंगा कि यहां पे क्या लिखा हुगा है कि sum of first 15 terms मतलब क्या A1 प्लास A2 प्लास A3 प्लास से लेके A15 तक तो कितना आ गया A15 is equal to कितना आ गया sum of 15 term तक जोणना है ना तो इसलिए A15 लिखे तो 15 बाइ 2 2A प्लास 15 माइनस 1 बाइ D तो कितना आ गया 15 बाइ 2 2A प्लास 14D 2A प्लास 14D कितना आ गया 2A प्लास 14D और यहां पे अगर हम इसको ऐसे कर देते हैं तो A प्लास 70 कितना A प्लास 70 तो कितना आ गया इसको जो है अगर हम लोग ऐसे करेंगे तो 15 into 40 by 3 कितना 40 by 3 3 से 3 कट गया 5 बार में 5 200 एंसर आ गया एंसर दिख रहा है 200 कहीं एंसर आ गया इतना आसान क्वेश्चन मेंस का क्वेश्चन इतना आसान देख लिजे कितना आसानी से जो है हम लोगों ने जो है इस क्वेश्चन को जो है वो तोड़ दिया क्या किया तोड़ दिया कितना आसानी से जो है और कि चीज कि आप बताना चाहता हूं कि आग흡़ आप वीडियो देख रहे हैं अगर आप को कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमको Instagram पर direct message कर सकते हैं ठीक है लिंक जो है वो description में है वह आप देख लिजिएगा description ठीक है जैसे अगर आप more पर click किजिएगा वीडियो देखने के बाद अगर आप more पर click करते हैं तो description आता है उस पर आप देख लिजिएगा कि इंस्टाग्राम का लेंक है फेस्बूक का लेंक है फेस्बूक पर तो मैं उतना ही अक्टिव रहता हूं तो आप उससे जो है पूछ सकते हैं मेरे से कुछ question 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 अगर आपको doubt out है तो ठीक है मैं आपको हर प्रसनल आपमी को जवाब दूंगा tension मत लेजिए ठीक है तो जल्दी से जो है वह इसको लिख डाली है क्याकि दिए इसको लिख डाली हुआ पर भाप नहीं हो certainly है अपने जो है वो इस चीज को जो है वह लिख डाला होगा लिख डाला आ अपने यह जो है वह लिख डाला होगा अब देखें यहां पर अब हम लोग जो है वह अपने लिक्स टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं क्या हम आप लोग जो है वो अपने next topic की तिरफ जो है next question की तरफ अभी आपके screen पे बहुत ही आसान question आने वाला है क्योंकि उसके बाद बहुत ही भारी question आने वाला है ठीक है तो जल्दी तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आपके screen पे next question आ गया होगा आ गया कि नहीं आपके screen पे next question आ गया होगा क्या बोल रहा है कि find the common distance क्या common difference मतलब d find the common difference and nth term of the sequence whose sum is sum of nth term is क्या है बही क्या है sn is equal to sn is equal to f5 n square plus 2n मतलब क्या sum of nth term is equal to this number है अगर यह किस अगर यह ऐसा number है तो मैंने आपको पहले ही बताया कि R in AP क्या R in AP अगर यह ऐसा form में है तो यह क्या है यह AP में है अगर यह ऐसा form में है तो common difference कैसे निकालेंगे a plus b क्या करेंगे a plus b कितना आएगा 5 plus 2 कितना आएगा 7 ठीक है अब a निकालेंगे हम लोग तभी न जो है हम लोग nth term निकाल पाएंगे तो a निकालना पड़ेगा हम लोग को a कितना होगा a is equal to t1 is equal to s1 कितना आएगा 5 plus 2 7 यह भी 7 ही आएगा यह भी 7 आएगा a into 2 5 into 2 sorry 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 common difference यहां पर कितना आएगा common difference आएगा a into b क्या a into b sorry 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 दिमाग से उतर गया था कितना आएगा 5 into 2 कितना आगया 10 आगया कितना आगया मैंने आपको सुरू में बताये था इसका common difference अगर आपको निकालना है तो क्या करना होगा a into b करना होगा क्या करना होगा a into b करना होगा यहां पर जो है हम लोगों ने a into b किया क्या किया a into b क्या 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 a into b क्या तो हम लोगा common difference आ गया और जो है हम लोग का a आ गया तो आप हम लोगों क्या निकालना है अब हम लोगों सिक्वेंस निकालना है ठीक है तो कैसे होगा पहला होगा स्ताथ फिर होगा 17 फिर 27 फिर ऐसे चलते जाएगा क्या करते जाएगा चलते जाएगा फिर चले लिखिये देते हैं 37 47 इसी चलते जाएगा यही जो है यह आपका का एंसर हो गया ठीक है बहुत ही बेतरीन आसान कोश्चन है उसके बाद आपको एडवांस के कुश्चन देने वाला हूं इसलिए असान कोश्चन एक देदी है ठीक है इसको आप जो है वह आराम से बना लिजिए ठीक है खुब करते हैं कि आपने जो है वो इस चीज को जो है वो बना लिआ होगा बना लिआ बना लिआ होगा ठीक है अपने क्या किया होगा इस चीज को जो है वह बना लिया होगा ठीक है अब देखें यहां पे अब आप क्या कर सकते हैं कि आप हम लोग जो है वह अपने नए question की तरह बढ़ते हैं तो आप अपने screen पर देखिए अपने screen पर हाँ तो जैसा कि आप स्क्रीन पर बहुत ही बहुत ही क्या है कहां का है कहां का है दोहजार नों आठ है इसको बनाईए ठीक है बीडियो को पहुच किजिए पहले मैं समझा दे रहा हूं उसके बाद इसको बनाइए ठीक है the number of terms, the number of terms in an AP is even. ट्डीस sofort पाइब्स Senior Jang K्या है ये ट्ट और ट्टन क्या है ट्टन है यह तो ए ट्टन में होता है जोड़रा तो यह स्वाभिशन में तर्म मुए मैंने आपको फ Trulyल बाइब्स लेक्शा किसे सों में होता है ट्टन form में होता है, the sum of odd term is 24, मतलब क्या, कि a1 पलास, a3 पलास, a5 पलास, a7, इजे यह, the sum of, the sum of odd term is 24, क्या कि यह जो है, यह इतना जितना भी है, इसको जोड जोड जाड़े, the sum of odd term, dot dot dot, a2n-1 कैसा है, यह जो है, यह मैंने आपको बता चुका है, यह जो है, किस form में है, यह a1, a3, a5, a7, 2n-1 is equal to 24 है, ठीक है, अब क्या बोल रहा है, odd term is 24, the sum of even term is 30, क्या, a2 plus, a4 plus, a6 plus, a8 से लेके, कितना तक, a2n तक, कितना है भाई, कितना है, 30 है, कितना है, 30 है, and last term exceed, the first term, क्या, last term exceed the first term, मतलब क्या बोल रहा है, मतलब समझे, यहां पर, मतलब यह बोल रहा है, कि last term exceed the first term, मतलब क्या, कि जो last term, last term है, वो exceed कर रहा है, first term को, मतलब जो है, यह, कितना है, 2n, 2n, क्या, last term क्या है, इसका, last term क्या है, last term क्या है, यह बताई है, आप उनको, last term हो जाएगा, आपका क्या हो जाएगा लाश्टर भो जाएगा एट्व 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 तो इसको याद रख लिजेगा और इसको जो है आप पहुच किजी और खुच से बनाए इसको उसके बाद आप देखिएगा सॉल्यूशन को ठीक है क्या किजेगा तब आप देखिएगा सॉल्यूशन को ठीक है तो ओप करते हैं कि आपने जो है वो इस चीज को जो है वो बना लिया होगा हो गया बना लिया होगा ठीक है तो मैं इसको जो है वो इरेज करता हूँ ठीक है या इरेज करूँ क्या हाँ ठीक है इसको जो है मैं इरेज करता हूँ जल्दी से इसको लिख डालिए लिख दिया लिख दिया वीडियो को पहुच किजिए और लिख डालिए एक दो तीन चार पांग यहां से बीटा देता हूं यहां से बीटा देता हूं अब हम लोग जो है यहां पर क्या करेंगे यहां पर इसका सम निकालेंगे इस पहले तो आपका कितना आ जाएगा पहले आप यह देखिए पहले तो आपका फ्रस्ट ना जाएगा फर्स टर्म जो है वो आप का आजाएगा A क्या आजाएगा A आजाएगा A1 आजाएगा कि नहीं और common difference कितना आएगा common difference मतलब D कितना आएगा D अगर आप odd में बात करें तो D कितना D का difference क्या होता है D का difference होता है D का difference common difference कितना होता है common difference कितना होता है कि दी होता है कितना होता है common difference outta किम्टे होता है हमेशा हमेशा a do कितना आएगा common difference जो है आए आपका 2D ठीक है अब दिखिए यहां पर आप हम लोग क्या करेंगे कि अब हम लोग जो है वह जो है यहां पर हम लोग 2D लिख देंगे क्या लिख देंगे यहां पर हम लोग लिख देंगे 2D क्या लिख देंगे यहां पर लिख देंगे यहां पर लिख देंगे 2D is equal to 24 लिख देंगे कि नहीं यह वाला सही है कि नहीं है पहले बताईए आप हमको सही है यह जो है यह चीत ना चीछ समय घए होंगे समय गए है आ है यहां पर हां टिक है कि यहां पर दीज़ें लिख दीज़ें यह और नमबर यह समें लिख दीज़ेंगे चैख और क्या करते हैं है यहां पर फॉर्मूला क्या होता है तो हम लोग क्या आ जाए है हम लोग आ जा जाएगा आपका 6 स्वावन supply टू एडिवाज प्लास ए मैंनमाइनवाइनवारं इस एक्वार्ण स्वाज ह्वार्ण स्वार्ण। कितना है य्युक वालिटन ये और किपनो ये क्या माले टे लिपनाद मृण लेते हैं यह Déhelp फ्रस्ट क्या माल लेते हैं यही है भी किने हैं खालगाथ जैकर दिए। हम लोग इस पर बात करते हैं अब वह वाले इस रेज़ल्ट को याद रखेंगे उस्सको याद रखोंगे यहान पर यहां पर इस हो अब दिखें यहां पर यहां पर क्या बोल रहा है event term मतलब क्या a2 plus a4 plus a6 plus 8 से लेकर कहां तक a2 n तक तो कितना अगया इसको जोड़ कितना है 30 है कितना total add 30 तो h2 is equal to n by 2 कितना n by 2 common difference इसमें कितना आएगा common difference आएगा अपका 2d का और a क्या होगा अपका a2 क्या होगा a2 तो 2 a2 plus n minus 1 into 2d is equal to कितना आजाएगा is equal to 30 तो कितना आएगा यहां पर यहां पर आजाएगा n by 2 तो वही आजाएगा यहां पर कि वही आजाएगा n a2 plus क्या आजाएगा वही आजाएगा यहां पर यहां पर भी वही आजाएगा कि n a2 plus n minus 1 into d is equal to 30 is equal to 30 is equal to 30 ठीक है क्या आजाएगा तो यहां पर हम लोग यह लिख सकते हैं कि नहीं यह a2 है क्या है यह जो है यह a2 है है कि नहीं यह क्या है यह a2 है है कि नहीं a2 a2 क्या है यह a2 है a2 है तो इसको वह लोग ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं n a plus d एक चीज़ आप जानते होंगे A2 is equal to kya होता है A plus D होता है कि नहीं तो इसको आम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं N minus 1 into D is equal to kitna आएगा 30 आएगा 30 आएगा तो N A plus N minus 1 into D क्या A plus N minus 1 into D अब दिखें आपे A plus D क्या आएगा A plus D अब A plus D plus N D minus D is equal to kitna 30 कितना 30, कितना 30, कितना 30, तो A plus N D क्या N A plus N D क्या यहाँ पे जो है वो D D जो है वो Cancel Out हो गया कि नहीं यहाँ पे जो है वो D D cancel out हो गया A plus N D equal to kitna आएगा 30 आएगा यह second आपके result आ घया कि नहीं आएगा अब हम लोग क्या करेंगे कि first और second result से जो है एक नया रिजल्ट निकालेंगे क्या करेंगे यह जो है आपका सगेंड रिजल्ट आ गया कि नहीं कि N N A plus N D is equal to 30 क्या N A plus N D is equal to 30 ठीक है क्या करेंगे N A plus N D is equal to कितना ठ्ट्टि ना ठ्ट्टि अगहा कितना अएगा थठ्टि आगहा ओप करते हैं कि आप जो इसको लेकल डूर कि आगे बढ़ते हैं कि अ़गते हैं है कि अगे को spr physics को सब्हें कुछ suka फर कि कि पहुप करते हैं कि आपने वह स्टीश को ऑठ लिख लिख लीए होगा कैं किया होगा आपने इस चीज को एव साधे लिए आगा डेक है तो आप हम लोग जो है वो दोनों रिजल्ट जो है इसको कंपेर करते हैं क्या मतलब उसको सिंप्लिफाई करते हैं दोनों रिजल्ट को लेके तो हम लोग का स्वर्ण कितना आया था स्वर्ण आया था एं प्लास एन माइनस ब lijंप इंटु डै कि यहीं न आया था किया यहीं न आया थी बताई आहीआ था यह बता है उ पहले पहले ह हमगो थे यह पहला हम और खराल न एम प्लास एन माइनस वाड़ी इंटु डिजिकल לפ कितना तोनों को सब्ट्रैक्त करतेंगे क्या करते हैं अगर हम इसको सब्ट्रैक्त करते हैं अगर हम इसचीज को जो है वो subtract कर देंगे तो क्या होगा यहां पर कि पहले जो है यह n n जो है यह cancel out हो जाएगा क्या हो जाएगा यहां पर यह जो है यह n n cancel out फिर कितना तो सुरी एक एंसील आउट फिर n nd minus यह nd minus 1 सुरी minus d minus d is equal to कितना आ जाएगा इस इ Bei डर अजाएगा या माइनस सिक्स यहां पर अलगा माइनस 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 स्ट जाएगा to end m chickens uses 10 10 the70 ए 실्रत लो कितना six कितना सिक्स कितना इस यहाँ बहुंपर यहाँ प्र strengthen इतना इक है तो यह वाला जो है इतना आ जाएगा आ जाएगा यह गर अगर आप करते हैं तो यह वाला जो है अब आपका और ऊसको कर लीजेगा इसको प्रख़ेगा किसको कॉल है इपका या उसस को कर ल FUCK और हम लोग वह यहरो है इन कोे कि आपकोण को देखते हैं अब हम लोग जो है 21 by 2 यह कितना बन जाएगा a plus a plus 2n-1 कितना a plus 2n-1 into d minus a1 is equal to कितना जाएगा 21 by 2 अब a1 क्या होता है a होता है तो a से कट गया अब क्या बज़ जाएगा कि 2n-1 into d is equal to 21 by 2 अब हम लोग जो है वो इसको जो है क्या करेंगे कि इसको simplify करेंगे अगर हम इसको simplify करते हैं तो कितना जाएगा a and d क्या जाएगा आपका जो है वो क्या जाएगा a and d minus d is equal to कितना 21 by 2 कितना 21 by 2 कितना 21 by 2 और इसको जो है इसको इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे कि यह यह nd और x तो यह जो है और यह आपका सब्सक्राइब उसक्राइब कल लेंगे क्या करेंगे त्षाद और फोर्ट से जो आपना जो है वो एंसर निकाल लेंगे मैं यहां जैने बाँ अब हुम लोग यहां पे इसको पूट करेंगे जल्दी से, हो इसको लिग करेंगे क्या करेंगें अगर शब्टर्क करेंगे तो यह इतना आजाएगा इतना आ गया अब इसको nd i is equal to six आ जाएगा फिर हम लोग जो है वो इसको याद करेंगे कि भाई या लास्ट चरम भी तो था और इसको जो है इतना करेंगे और फिर हम लोग कितना आ जाएगा कि gives me a है मि अंद्य माइनस क्या था हुध सिक्ष्ट को लिख लिख लिया होगा तो हम लोग को जो है वह क्या था हम लोग कर जो है वो क्या था क्या था 2nd minus 2nd minus 2nd minus d is equal to 21 by 2 2nd minus d is equal to 21 by 2 यहाँ पे nd कितना है भाई nd है आपका 12 sorry 6 तो यहाँ पे क्या होगा 2 into 6 minus d is equal to 21 by 2 12 minus d is equal to 21 by 2 तो d is equal to कितना है गा minus d is equal to 21 by 2 minus 12 तो कितना आ गया minus d is equal to 21 by 2 minus 24 ठीक है तो यहां पे कितना आ गया minus d is equal to minus 3 by 2 minus minus cancel out तो d is equal to कितना आ गया 3 by 2 कितना आ गया 3 by 2 कितना आ गया 3 by 2 यह आपका हो गया 5 अब d से हम लोग क्या करेंगे क्या करतेंगे तो आप हम लोग इसको सब्ट्रैक कर दिए है तो 2 into 6 minus D यह आगे है आपका इतना सकते हैं इतना को ला सकते हैं ठीक है तो हम कंपर आपका लिख ली आओंगा की और बड़ुटको लिख लीजी 8 2 3 4 5 तो भ पढ़ऄ ने क्या पढ़ा हम ने द्वल इकल्टू की इतना हैं इस इकपना 2005 is equal to 6 n into 3 is equal to 12 ठीक है तो n is equal to कितना आएगा 12 by 3 कितना आगया 4 कितना आगया 4 और हम लोगों क्या पुछा था हम लोगों को क्या पुछा था ये बताई आप हमको number of terms पुछा था कितना number of terms number of terms क्या था even था even मतलब क्या 2L के फॉर में था तो क्या होगा 24 into 8 एंसर आगया आगया एंसर क्या आगया आगया एंसर ठीक है तो पहले हम लोगों ने जो है एंसर कितना है एंसर है 8 कितना है एंसर जो है वो क्या है पहले हम लोगों ने क्या किया कि पहले हम लोगों ने जो है वो इस पहले जो दिया था उसको हम लोगों ने solve किया तिया वो सब को जोड़ा उसका common difference तो हम लोगों मानूं था कि common difference क्या होता है odd का common difference 2D होता है और event का common difference कितना होता है 2D होता है अब दोनों को हम लोगों ने जोड़ा तो हम लोगा इतना answer आया आगया अब ये तोनों का हम लोगों ने दो और एक और दो से एक और equation निकाला जो कि तीन था तीन था अब ये तीन जो था ये तीन से हम लोगों ने क्या हम लोगों रिजल्ट याट था कि नहीं कि last term exceed the first term मतलग क्या a2 and minus a1 is equal to कितना is equal to 21 by 2 तो फिर हम लोगों ने जो है वो third or fourth को simplify क जिसे हम लोगा क्या निकला फिफ्थ निकला तो फिफ्थ में क्या था भई फिफ्थ में क्या था ये बताइए आप हमको फिफ्थ में था आपका कि फिफ्थ में इससे हम लोगों क्या निकल गया इससे हम लोगों क्या निकल गया डी हम लोग क्या निकल गया डी निकल गया sum of odd term is 24, मतलब क्या किया, कि हम लोग ने odd term को sum कर दिया, a1 से लेके a24 तक, तो यहाँ पर, sorry, odd number में दिया हुआ था, मतलब क्या, a1 प्लस, a3 प्लस, a5 प्लस, a7, से लेके कहां तक, a2n-1, a2n-1, last होता है उसका last term, odd term का, यह दोनों को हम लोग ने जोड़ा, तो 24 आया, अब हम लोग 24 आया, तो इसको हम लोग ने क्या किया, कि a1 is equal to n by 2, 2a, 2a, plus n-1 into 2d, क्यों इस common difference 2d का होता है, तो अब हम लोग ने इससे क्या निकाला, कि n, n plus nd is equal to कितना आ गया, 30, ठीक है, अब हम लोग second में क्या किया, कि even number वाला को simplify किये, तो क्या किये, sum कितना आया था, a2 plus a4 plus a6 plus a80 equal, dot dot dot, कितना तक, a2n तक, कितना आ गया, a2n last term आ गया, इसका, अब हम लोग क्या किये, कितना था, 24 था, ठीक है, अब हम लोग का, जो है, अगर हम लोग इसको simplify किया, तो n, a plus n minus 1 into कितना आ गया, d आ गया, कितना आ गया, d आ गया, ठीक है, hope करते हैं कि, आप जो यह समझ रहे होंगे, और उसके बाद, जो है, यह दोनों equation को हम लोग ने simplify किया, तो हम लोगा, कितना आया, nd is equal to 6 आया, कितना आया, nd is equal to 6 आया, अब हम लोग ने क्या किया, कि आब हम लोग यहाँ पे देख रहे थे, कि last term exceed the first term, क्या, last term exceed the first term, मतलब क्या, कि a to n मा, last term क्या था, last term था, a to n, even number है यह, तो last term क्या होगा a2n होगा और minus first term first term क्या a1 is equal to कितना था 21 by 2 अब यह तोनों equation को हम लोग ने एक साथ simplify किया तो हम लोगो क्या result आगे हम लोग को d निकाल लिया हम लोग इस equation से और हम लोग जो है अगर d निकाल लिये तो nd is equal to कर लेंगे और अगरण मैं है तो हम लोग कि रहेगा बस लोग कि रहें हैं यहां पर उन का यहां पर करेंगे लिए कि तो प्रुटेट हैं कि अब हम लोग जो है इसको मेथड नमबर टू से बना के देखते हैं ठीक है फ़ोप करते हैं कि आपने जो है वो इसको लिख लिख लिए होगा तो आप हम लोग जो है इस sum of odd number is 24 है क्या है sum of odd number is 24 or sum of even number क्या है 30 है तो हम लोग क्या करेंगे a2 plus a4 plus a6 plus a8 से लेके कहां तक an तक plus an कितना है भाई 30 है कितना है 30 है ठीक है अब हम लोग यहां पर जोड़ेंगे कि a1 अब यहां पर odd number वाला a1 plus a2 sorry a3 plus a5 plus a7 से लेके कहां तक लेके हम लोग करेंगे a2 and minus 1 तक तो कितना आ गया हम लोगा हम लोग आ गया 24 अब हम लोग जो है इसको क्या करेंगे कि अब हम लोग जो है वो इसको इसको माइनस करेंगे इसको क्या करेंगे इसका सब्ट्रेक्ट करेंगे अगर हम इसका सब्ट्रेक्ट करते हैं तो हम लोग क्या देखेंगे कि यह क्या आ गया एक टू क्या आ गया एक प्लस डी अगर एक प्लस डी में से जो है अगर हम लोग एक को माइनस करते तो कितना आएगा दी आएगा फिर अगर हम A4 है यह A4 मतलब क्या A plus 3D और यह क्या है A plus 2D तो अगर हम जो है इसको करेंगे तो यह भी D आएगा मतलब क्या कि D D D D D यह हर जागर D आएगा ठीक है और यह कितना आगया है यह आगया 6 इतना बाट D है तो इसको हम लोग पोल सकते हैं कि नहीं, N D, N D equal to 6 आ गया, इतना आ गया, 6 आ गया, Direct Answer, Direct method से इसको कर सकते हैं, ठीक है, उतना लफडा करने की जड़ुत नहीं है, हम लोग इसको short method से इस चीज़ को कर सकते हैं, इसको जो है, हम लोग लिखें, पहले उपर लिखें even number वाला के फिर हम लोग लिखें odd number वाला को, अब हम लोग इसको minus करेंगे, तो हम लोग मालूम है, कि क्या बचेगा क्यों common difference बचेगा, finite number इस दुनिया में, इस दुनिया में number की कमी नहीं है, तो ठीक है, तो nd is equal to क्या किया है, कि हम लोग ने जो है, जितना बार आए, भाई, nd n ले लिया हम लोग ने, क्या ले लिया हम लोग ने, क्या ले लिया हम लोग लिया है n को, तो nd is equal to कितना आ गया, 6 आ गया, ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, कि अब हम लोग को क्या मालूम है, अब हम लोग को एक चीज मालूम था, क्या मालूम था हम लोग को, कि last term, exceed the first term, minus a1 is equal to 21 by 2 है, है कि नहीं, अब हम लोग क्या करेंगे, कि इसको simplify करेंगे, तो a plus n minus 1, sorry, a plus 2n minus 1 into d न, a plus, इसको हम लोग क्या करे कि इसको हम लोग simplify करेंगे तो a plus 2n minus 1 into d ठीक है और minus a1 is equal to 21 by 2 a से गया 2n minus 1 d is equal to 21 by 2 कितना आ गया 21 by 2 कितना गया 21 by 2 अब हम लोग क्या करेंगे कि 2nd minus d is equal to 21 by 2 अब हम लोग इससे क्या निकाल सकते हैं कि 12 minus d is equal to कितना 21 by 2 क्या मैंने क्या बोला मैंने क्या बोला मैंने क्या बोला मैंने क्या बोला कि यहां पर देखिए अब हम लोग क्या करेंगे कि इसको पूट करेंगे ठीक है तो 2 क्या करेंगे हम लोग कि 2nd minus d is equal to 21 by 2 तो यहां पर जो है 3 by 2, कितना आ गया, 3 by 2, कितना गया, 3 by 2, अब हम लोग क्या करेंगे, कि n is equal to कितना है, 6 है, अब हम लोग डारेक्ट इसको निकाल सकता है, कि नहीं, 3 by 2 is equal to 6, तो n is equal to कितना आएगा, n is equal to आएगा आपका, कितना आएगा, बताईगे, यहाँ पर आएगा, 3 to just, 12, 4, 4, कितना आएगा, 4, कितना आएगा, n is equal to कितना आएगा, 4, पहले आप इसको लिक लीजे, फिर हम लोग क्या करेंगे, कि number of terms निकालना है, 2n, कर देंगे क्या करते हैं और फिरarner क्या निकलना है हम लोगों निकलना नहपर ऊफ तो फॉर मतलब कितना है डारेट तो पहले हम लोगों नंपर नंबर को लिख्ञा और अभर लोगों हैas आवा इसको माइनस की तो इसको एंड लिख लिक कें फो सिक्स लिख लिए ठीक है अब हम लोग इसको है वो है सिंप्लीफाइ करके हम लोगा कितना आ गया यह पूट कर ओंड नुममर अफ टम्स निकाल लिए ठीक है होप करते हैं कि आपको यह जो है यह मेथट समझ में आया हुगा क्योंकि यह उससे असान मेथट है अगर वह आप लगाने जाएगा तो फॉट ज्यादा टाइम लगएगा और आपके पास क्वेश्चन बनाने लिए पूरे कितने मिनट है तीन मिनट तो अगर आप उसको बना कि जल्दी से लिक लीजिए इसको अगर अगर आप कि अज़ें कि अगर अगर इस खुब करते हैं कि आपने जुह है वो इस चीज को लिख ही आवा तो ये अब हम लोग जो है वोश्कों मिटाते हैं ठीक है अब देखें हैं अब हम लोग एक चीज के बारे में बात करते हैं एक और क्वेश्चन जो कि जी मेंस 2022 का क्वेश्चन है ठीक है तो जल्दी से जो है इसको देखिए आपके स्क्रीन पर देखिए अब देखें यहां पर क्या क्वेश्चन क्या है वही क्वेश्चन क्या है क्वेश्चन यह है क्लेट क्या है तो हम लोग जो है वह पहले क्या करना होगा पहले क्या करना होगा पहले क्वेश्चन क्या था भाही थी शेट्स नाइन टुवेश्चन अप्टो 78 78 अप्टो 78 था ना तो हम लोग क्या करेंगे कि यहां पर लोग लिख देंगे कुड़ी कितना है थ्री कितना थ्री प्लास 77 इंटो 3 कितना था इंटो 3 कितना था और फीर अब टो कितना आप तो 59 टोंस इसमें क्या करेंगे हम लोग t59 is equal to 5 plus 59 minus 1 into d d d d d 9 minus 5 कितना है d d कितना इसमें d 4 तो यहां पर कितना आ गया 4 plus 58 into 4 तो कितना आ गया 237 कितना 237 क्या गया 237 मतलब यहां पर हम लोग क्या लिख सकते हैं अप्टो 59 टरूम मतलब क्या यहां पर हम लोग इसको मिटा के क्या लिख सकते हैँ 234 तक यहां पर 59 मतलब क्या 237 तक है कि नहीं कितना तक 234 और 237 तक यह AP, एक AP है और यह दो AP है, क्या है, एक AP, मतलत क्या, कि पहला AP है, दूसरा AP है, B2 series, ठीक है, Then the sum of, then the sum of terms, यह दोनों को जोड़ के जो है, common, common to both equal to, अब देखिए यहां पे, यह दोनों को जोड़ के जो है, जो common आएगा, यह दोनों में, उससे एक AP बनना है, क्या बनना है, उससे जो है, एक AP बनना है, क्या है, तो यह दोनों में जो है, वो common क्या है, यह दोनों में क्य three three common है 66 है नहीं है nine nine common है ए यह दोनों में जो है वो हम लोग क्या करेंग कि हम लोग जो है वो क्या पॉरेंगे कि देखिए हाँ दे हम लोग क्या करेंगे कि अगर ऐसा करेंगे हम लोग कॉमन लेने वाल बनायेंगे किलेंगे किसका लेंगे लिए पताई आप हमको लेंगे कितना इसमें कितना निकल गया जो यह तूनों को जोड़े हम फस्वर्स रम और यह उपिवर रडजा ऑर तो हम लोगों ने नहां बनाया बनाएं थे ने मेंникомन दे कि लोगह ने एक नाए यह इसका नाए जी का ऊचिक आए और बोर्ट्य स्वर्ब पर सब्लकिश्तर है और अबा में ुर्वर्ण let it क्या करते हैं हम लोग वह एल्सियम लेने क्या करते एंप यहां पर अब देखिए यहां लोग इ gü!!! तो आप हम लोग इससे क्या करेंगे कि इते हम लोग और ये टम फितन हो नंटम बनाएंगे क्या करेंगे सिक्वेंस सप्सक्राइस कंतरफ हों नहींगे सप्रफितन हैं नाइन फिर ends सीटमर और जोड़िये इसको बारीजाते हैं तो 59ग לא 25 जो है वह चलते जाएगा क्या करेंगे इसको में मिटा देता हूं है चो करते हैं कि कि आप ने जो है इसको लिख लिए होगा तो इसको मेरा पिके तर्म किसे निका निकालना होगा है रहे थरा प्र राइन कारों रिल्मित्क को लीडितिनना होниवार प्रेट olması कर्णा करना होगा यह आंपकरना किरा था थे सिन बहुंजस्य निकाला है उसके लिए क्राया होगा तो अगर हम लोग n term में निकालेंगे तभी न समवा निकाल पाएंगे भाई अभी भी हम लोग को n term में नहीं मालूम है तो हम लोग क्या करेंगे कि पहले एक चीज आप जानते हैं एक चीज क्या आप जानते हैं कि TN जो है TN वो TN क्या होगा यह जो TN है यह जो total number of terms है यह कितना एक किसे यह सब चोटा ही होगा अब कितना 78 है तो इससे शुटा ही नहीं यह आप आता हूं कि यह क्या होगा है क्या हूआ है इससे generate हुआ है इसमें से common लेके इसको बनाया गया है इसमें से common लेके बनाए तो इससे तो छोटा ही न होगा, क्या होगा, अगर कोई AP को, दो AP को, अगर कॉमल लेकर बनाया जाता है, तो वो AP होता है, उससे जो है, यह छोटा होता है, इसको कहीं लिख डालिए, क्या केजे, इसको कहीं लिख डालिए, क्या केजे, इसको कहीं लिख डालिए, कहां, लिख तो यहां पर कितना आ जाएगा कितना इसको कितना बार में काटेंगे हम इसको अकर हम काटें तो कितना बार में 19 कितना ? 19 पॉइंट कुछ समफीं आएगा हम लोग क्या लीक सकते इसको हम लोग कितना है हम लोग जो है न को क्या माल लिए इन इस हाँ क्या प्लॉस एन mentored being यह किया यह किते हम लोग ठैल न क्या किया we have no way the Ab1 अरब 12 २ लेके զीच है तो common लेने के लिए हम लोग ने first time, first time क्या थाů 9, अब हम लोगों यह ऐसा कर दिया जाया, तो हम लोगो क्या करना पड़ेगा, हम लोगो जो है, वो निकालना पड़ेगा, क्या निकालना पड़ेगा, LCM से निकालना पड़ेगा common difference, अब हम लोग जो है इसको क्या किया कि अब हम लोग ने इसका है नीकलेगा तो फनी से निकलेगा हुए student mtv to imagine वृता ही कि नहीं यह होता है न इसलिवह पापड़ ना पड़ रहाएं तो हम लोग ने क्या देखा भाया कि एन जो है एक चीज घ्रकाइब कि अगर ऐसा दिया हुआ है तो जो नया एपी बनेगा वह वन और टू एपी जो है उससे छोटा होगा तो यहां पर जो है वह टी एंगिपर कितना थो थिटना थो शूटा होगा ठीक है तो टू एल्मेन मा is वो इस चीज को राइब कर लिया होगा तो क्या है स्पीवेंस ऑफ को मजब क्या है Jetzt स्पीत्वेंट्व का माब्ट क्या है स्पीत्वन क्या है यहीं है स्टीएंस ऑफ नat टीएंटीवन तो एक इतना है यहां पर A है 9, D कितना है, D है आपका 12, अब N कितना गया, N, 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 19, तो N, तो S, Sum of Terms, Sum of Terms कितना है, भई, Sum of Terms, Sum of Terms कितना है, इसमें यह बताईए आपको पहले, Sum of Terms इसमें कितना है, Sum, सम हमको निकालना होगा ने इसका क्या करना होगा सम निकालना होगा सम तो सम कैसे निकालेंगे 19 by 2 2a plus n minus n minus 1 into d d कितना 12 ठीक है तो आप हम लोग क्या करेंगे कि 19 by 2 18 plus 18 into 12 ठीक है तो आप हम लोग क्या करेंगे कि आप हम लोग जो है इसका answer निकालेंगे क्या करेंगे तो जल्दी से आप इसको लिख लीजिए क्या किजिए आप इसको जो है वह लिख प्लिए इतना एंसर आया है ख़र है कि ऑप करते हैं कि आपने जो है इसको लिख लिया होगा क्या कि आओगा इसको जो है इस चीश को जो है वह राइट डाउन कर लिया होगा तो कल हम लोग जो है वो अर्थमेटिक मीन के बारे में बात करेंगे किसके बारे में कल हम लोग आज हम लोगों ने जो है वो पांचे क्वेश्चन किये है आई एटी के तो उसको जो है आप एक बार रिविजन कर लिजेगा कल हम लोग जो है वो और दो क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद जो है हम लोग अर्थमेटिक मीन को सुरू करेंगे और फिर हम लोग जो है अर्थमेटिक मीन और बहुत सारे कल क्वेश्चन करेंगे और एक बार क्वेश्चन करेंगे और फिर जो है फिर हम लोग जो है अप की वहीं कि पहले आपने चीज समझ लिया फिर हम लोगा इसका सम कर दिया क्या कर दिया हम लोग pon इसका जो है आपको common difference निकालना है तो क्या करना होगा common difference 1 और 2 का LCM लेना होगा नया एपी क्या होगा नया एपी छोटा होगा ठीक है तो आप हम लोग क्या करेंगे इसको कि यह हम लोग जो है वो होगा तो क्या होगा कि 12N फरी तो 12N हो गया फिर हम लोग कर दिया तो कितना यह 19 आ गया ठीक है 19 आ गया 19 पूंट कुछ सम्थिंग आया हम लोगों ने 19 माना है इसका निकाल लिया और यहां से हम लोगों ने सम निकाल लिया होप करते हैं कि आपको जो है वह आज की वीडियो अच्छी लगी आपके आज का पर फिर से आप घर कीजिएगा तब आप इस लेक्चर को जो है वह खतम कीजिएगा और फिर इसको छहां वह खतम कीजिएगा चलिए पढ़ते लगे और पढ़ते रहिए मिलते हैं नीक्स्ट वीडियो में टिल्ट टाटा बाइबाई